ओम शांति। 18 सात 2024 के साकार अनमोल धारणा युक्त ईश्वरीय महावाक्य हैं। मीठे बच्चे, सर्विस समाचार सुनने पढ़ने का भी तुम्हें शौक चाहिए, क्योंकि इससे उमंग उत्साह बढ़ता है, सर्विस करने का संकल्प उठता है। क्वेश्चन, संगम युग पर बाप तुम्हें सुख नहीं देते, लेकिन सुख का रास्ता बताते हैं, क्यों? आंसर, क्योंकि बाप के सब बच्चे हैं। अगर एक बच्चे को सुख दें तो यह भी ठीक नहीं है। लौकिक बाप से बच्चों को बराबर हिस्सा मिलता है, बेहद का बाप हिस्सा नहीं बांटते। सुख का रास्ता बताते हैं। जो उस रास्ते पर चलते हैं, पुरुषार्थ करते हैं, उन्हें ऊंच पद मिलता है। <clears throat> बच्चों को पुरुषार्थ करना है, सारा मदार पुरुषार्थ पर है। ओम शांति। बच्चे जानते हैं बाप मुरली बजाते हैं, मुरली सबके पास जाती है, और जो मुरली पढ़कर सर्विस करते हैं उन्हों का समाचार मैगजीन में आता है। अब जो बच्चे मैगजीन पढ़ते हैं उन्हें सेंटर्स के सर्विस समाचार का मालूम पड़ेगा, फलानी फलानी जगह ऐसी सर्विस हो रही है। जो पढ़ते ही नहीं तो उनको कुछ भी समाचार का मालूम नहीं पड़ेगा और पुरुषार्थ भी नहीं कर सकेंगे। सर्विस का समाचार सुनकर दिल में आता है मैं भी ऐसे सर्विस करूं। मैगजीन से मालूम पड़ता है इसमें भाई बहन कितनी सर्विस करते हैं, हमारे ये भाई बहन कितनी सर्विस करते हैं, यह तो बच्चे समझते हैं। जितनी सर्विस उतना ऊंच पद मिलेगा। इसलिए मैगजीन भी उत्साह दिलाती है सर्विस के लिए। यह कोई फालतू नहीं बनती। फालतू वह समझते हैं जो खुद पढ़ते नहीं हैं। कोई कहते हैं हम अक्षर नहीं जानते। अरे रामायण भागवत आदि सुनाने के लिए जाते हैं <clears throat> तो बाबा ने कहा सुनने के लिए जाते हैं, सुनाने के लिए जाते हैं, तो यह भी सुननी चाहिए, नहीं तो सर्विस का उमंग नहीं बढ़ेगा। फलानी जगह यह सर्विस हुई, शौक तो हो किसी को कहें, वह पढ़ कर के सुनाए।
बहुत सेंटर्स पर ऐसे भी होगा जो मैगजीन नहीं पढ़ते होंगे। बहुत हैं जिनके पास तो सर्विस का नाम निशान भी नहीं रहता, तो पद भी ऐसा ही पाएंगे। यह तो समझते हैं राजधानी स्थापन हो रही है, उसमें जो जितनी मेहनत करते हैं उतना पद पाते हैं। पढ़ाई में अटेंशन नहीं देंगे तो फेल हो जाएंगे। सारा मदार इस समय की पढ़ाई पर है। जितना पढ़ेंगे और पढ़ाएंगे उतना अपना ही फायदा है। बहुत बच्चे हैं जिनको मैगजीन पढ़ने का ख्याल ही नहीं आता, वो पाई पैसे का पद पालेंगे, वहाँ यह ख्यालात नहीं रहते इसने यह पुरुषार्थ किया तब यह पद मिला, नहीं तो कर्म विकर्म की बातें सब यहाँ बुद्धि में हैं। कल्प के संगम युग पर ही बाप समझाते हैं, जो नहीं समझते वह तो जैसे पत्थर बुद्धि हैं। तुम भी समझते हो हम स्वच्छ बुद्धि थे, फिर उसमें भी परसेंटेज होती है। बाबा बच्चों को समझाते रहते हैं, अभी कलयुग है, इसमें अपार दुख होते हैं। यह यह दुख है, जो सेंसिबल होंगे वह झट समझ जाएंगे कि यह तो ठीक बोलते हैं। तुम भी जानते हो कल हम कितने दुखी थे, अपार दुखों के बीच में थे, अभी फिर अपार सुखों के बीच में जा रहे हैं। यह है ही रावण राज्य कलयुग। यह भी तुम ही जानते हो। जो जानते हैं लेकिन औरों को नहीं समझाते तो बाबा कहेगा यह कुछ भी नहीं जानते। तब कहे जब सर्विस करें, हुँ? अगर वो जानते हैं तब कहें जब सर्विस करके दिखाएं। समाचार मैगजीन में आए तो दिन प्रतिदिन बाबा बहुत सहज पॉइंट्स सुनाते रहते हैं। वो लोग तो समझते हैं कलयुग अर्जुन बच्चा है। जब संगम सब समझे तब भेंट भी तो करें ना। सतयुग और कलयुग में दोनों की भेंट करें। कलयुग में अगर दुख हैं, सतयुग में तो अपार सुख हैं। हाँ, कलयुग में अपार दुख और सतयुग में अपार सुख हैं। बोलो, अपार सुख हम बच्चों को बाप दे रहे हैं, जो हम वर्णन कर रहे हैं।
और कोई ऐसे समझा न सके। तो तुम नई बातें सुनाते हो और कोई तो यह पूछ न सके। कौन सी बात? कि तुम स्वर्गवासी हो या नरकवासी हो। तुम बच्चों में भी नंबरवार हैं, इतनी पॉइंट्स याद नहीं कर सकते हैं। समझाने समय देह अभिमान आ जाता है। आत्मा ही सुनती है व धारण करती है, परंतु अच्छे अच्छे महारथी भी यह भूल जाते हैं। देह अभिमान में आकर बोलने लग पड़ते हैं। ऐसे सबका होता है। बाप तो कहते हैं सब पुरुषार्थी हैं। ऐसे नहीं कि आत्मा समझ बात करते हैं, नहीं, बाप आत्मा समझ ज्ञान देते हैं। बाकी जो भाई भाई हैं वह पुरुषार्थ कर रहे हैं ऐसी अवस्था में ठहरने का। तो बच्चों को भी समझाना है। कलयुग में अपार दुख हैं और सतयुग में अपार सुख हैं। अभी संगम युग चल रहा है, बाप रास्ता बताते हैं। ऐसे नहीं कि बाप सुख देते हैं, सुख का रास्ता बताते हैं और दुख का भी रास्ता बताते हैं। अब डिसाइड हमने करना है कि कौन से रास्ते पर चलना है। इसलिए बाबा कहते हैं सुख देते नहीं हैं और ना बाप दुख देते हैं, सुख का रास्ता बताते हैं। फिर जो जितना पुरुषार्थ करेंगे उतना सुख मिलेगा। तो सुख देते नहीं, बाप की श्रीमत पर चलने से सुख पाते हैं। बाप तो सिर्फ रास्ता बताते हैं। रावण से दुख का रास्ता मिलता है। अगर बाप देता हो तो फिर सबको एक जैसा वर्षा मिलना चाहिए, जैसे लौकिक बाप भी वर्षा बांटते हैं। यहाँ तो जो जैसा पुरुषार्थ करे बाप रास्ता बहुत सहज बताते हैं। ऐसे ऐसे करेंगे तो इतना ऊंच पद पाएंगे। तो बच्चों को पुरुषार्थ करना होता है। हम सबसे जास्ती पद पाएं, पढ़ना है। ऐसे नहीं यह बल ऊंच पद पाए मैं तो बैठा रहूं, नहीं, पुरुषार्थ फर्स्ट। ड्रामा अनुसार पुरुषार्थ करना होता है। कोई तीव्र पुरुषार्थ करते हैं, कोई डल। सारा पुरुषार्थ पर ही मदार है। तो बाप ने तो रास्ता बताया है, मुझे याद करो। जितना याद करेंगे उतना विकर्म विनाश होंगे। ड्रामा पर छोड़ नहीं देना है। यह तो समझ की बात है।
वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी रिपीट होती है तो ज़रूर जो पार्ट बजाया है वही बजाना पड़े। सब धर्म फिर से अपने समय पर आएंगे। समझो क्रिश्चियन अब सौ करोड़ हैं, फिर इतने ही पार्ट बजाने आएंगे। ना आत्मा विनाश होती, ना उनका पार्ट कभी विनाश हो सकता। यह समझने की बातें हैं, जो समझते हैं तो समझाएंगे भी ज़रूर। धन दिए धन ना खूटे, धारणा होती रहेगी। ज्ञान धन ऐसा है, जितना दान करते जाते हैं उतना बढ़ता जाता है, ये कभी खूटता नहीं है। तो धन दिए धन ना खूटे, धारणा होती रहेगी, औरों को भी साहूकार बनाते रहेंगे। लेकिन तकदीर में नहीं है तो फिर अपने को भी बेबस समझते हैं। टीचर कहेंगे तुम बोल नहीं सकते तो तुम्हारी तकदीर में पाई पैसे का पद है, तकदीर में नहीं तो तदबीर भी क्या कर सकते। यह है बेहद की पाठशाला। हर एक टीचर की सब्जेक्ट अपनी होती है। बाप के पढ़ाने का तरीका बाप ही जाने और बच्चे जाने, और कोई जान नहीं सकते। तुम बच्चे कितनी कोशिश करते हो तो भी जब कोई समझे, बुद्धि में बैठता ही नहीं। जितना नज़दीक होते जाएंगे देखने में आता है, होशियार होते जाएंगे। अब म्यूजियम, रूहानी कॉलेज आदि भी खोलते हैं। तो तुम्हारा तो नाम ही न्यारा है, रूहानी यूनिवर्सिटी। गवर्नमेंट भी देखेगी, बोलो तुम्हारी ये जिस्मानी यूनिवर्सिटी और यह है रूहानी। रूह पड़ती है। सारे चौरासी के चक्र में एक ही बार रूहानी बाप आकर रूहानी बच्चों को पढ़ाते हैं। ड्रामा यानी फिल्म तुम देखेंगे, फिर तीन घंटे बाद हूबहू रिपीट होगा। यह भी पाँच हजार वर्ष का चक्र हूबहू रिपीट होता है। यह तुम बच्चे जानते हो, वह तो सिर्फ भक्ति में शास्त्रों को ही राइट समझते हैं, तुमको तो कोई शास्त्र नहीं है। तो बाप बैठ समझाते हैं। बाप कोई शास्त्र पढ़ा है क्या? यह तो गीता पढ़ कर के सुनाएंगे, पढ़ा हुआ तो माँ के पेट से नहीं निकलेगा ना। बेहद के बाप का भी पार्ट है पढ़ाने का। अपना परिचय देते हैं। दुनिया को तो पता ही नहीं है गाते भी हैं, बाप ज्ञान का सागर है। श्री कृष्ण के लिए नहीं कहते कि ज्ञान का सागर है। ये लक्ष्मी नारायण ज्ञान के सागर हैं क्या? हुँ? ज्ञान की प्रारब्ध पाई है, वह भी ज्ञान के सागर नहीं है। सिवाय शिव बाबा के और कोई ज्ञान का सागर हो ही नहीं सकता। यही वंडर है। हाँ, ये ज्ञान के सागर हैं क्या? तो बाबा ने कहा नहीं, तो यह भी वंडर है। हम ब्राह्मण ही ये ज्ञान सुनाते हैं श्री मत पर। तुम समझाते हो इस हिसाब से हम ब्राह्मण ही प्रजापिता ब्रह्मा की संतान ठहरे। अनेक बार बने थे फिर होंगे। मनुष्यों को समझ में जब आएगा तब मानेंगे। तुम जानते हो कल्प कल्प हम प्रजापिता ब्रह्मा की संतान एडॉप्टेड बच्चे बनते हैं। जो समझते हैं वह निश्चय बुद्धि भी हो जाते हैं। ब्राह्मण बनने बगैर देवता कैसे बनेंगे? हर एक की बुद्धि पर है। बाप कहते हैं विकार में गिरे तो की कमाई चट हुई, फिर बुद्धि में बैठेगा ही नहीं, अंदर में खाता रहेगा। गिल्टी होते रहते हैं तो धारणा कैसे होगी? तुम समझते हो इस जन्म में जो पाप किए हैं उनका तो सबको पता है, बाकी आगे जन्म में क्या किया है वह तो याद नहीं है। पाप किए जरूर हैं, जो पुण्य आत्मा थे वही फिर पाप आत्मा बनते हैं। हिसाब किताब बाप बैठ समझाते हैं। बहुत बच्चे हैं भूल जाते हैं, पढ़ते नहीं हैं। अगर पढ़ें तो ज़रूर पढ़ाएं भी। कोई डल बुद्धि होशियार बुद्धि बन जाते हैं। हाँ, डल बुद्धि होती है, धीरे धीरे पढ़ते पढ़ते होशियार भी हो जाते हैं। कितनी बड़ी पढ़ाई है। इस बाप की पढ़ाई से सूर्यवंशी चंद्रवंशी घराना बनने का है। वह इस जन्म में ही पढ़कर और मर्तबा पा लेते हैं। तुम तो जानते हो इस पढ़ाई का पद फिर दुनिया, इस दुनिया में नहीं, नई दुनिया में मिलना है। वह कोई दूर नहीं है। जैसे कपड़ा बदला जाता है ऐसे ही पुरानी दुनिया को छोड़ नई दुनिया बननी ही है। नई दुनिया में जाते हैं, विनाश भी जरूर होगा। अब तुम नई दुनिया के बन रहे हो, फिर यह पुराना चोला छोड़ जाना है। नंबरवार राजधानी स्थापन हो रही है। जो अच्छी रीति पढ़ेंगे वही पहले स्वर्ग में आएंगे, बाकी पीछे आएंगे। स्वर्ग में थोड़ी आ सकते हैं। स्वर्ग में जो दास दासियां होते हैं वह भी दिल पर चढ़े हुए होंगे। ऐसे नहीं कि सब आ जाएंगे। अब रूहानी कॉलेज आदि खोलते रहते हैं।
सब आकर के पुरुषार्थ करेंगे। जो पढ़ाई में ऊंच दिखे जाएंगे वह ऊंच पद पाएंगे। डल बुद्धि कम पद पाएंगे। हो सकता है आगे चल डल बुद्धि भी अच्छा पुरुषार्थ करने लग पड़े। कोई समझदार बुद्धि नीचे भी चले जाते हैं। पुरुषार्थ से समझा जाता है ये सारा ड्रामा चल रहा है। आत्मा शरीर धारण कर यहाँ पाठ बजाती है, नया चोला धारण कर नया पाठ बजाती है। कब क्या और कब क्या बनती है। संस्कार आत्मा में होते हैं, ज्ञान बाहर। संस्कार आत्मा में होते हैं, ज्ञान बाहर में जरा भी किसी के पास नहीं है। बाप जब आकर पढ़ाए, सिवाय बाबा के ज्ञान कोई नहीं देता, इसलिए बाबा कहते बाहर में किसी को नहीं है। बाप जब आकर के पढ़ाए तब तो ज्ञान मिले, टीचर ही नहीं तो ज्ञान कहाँ से आए। वह है भक्त, भक्ति में अपार दुख है। मीरा को बल साक्षात्कार हुआ, परंतु सुख थोड़ी था। क्या बीमार नहीं पड़ी होगी? वहाँ तो कोई बीमारी दुख की बात ही नहीं। सतयुग में बीमारी आदि दुख की बात ही नहीं है ना। यहाँ अपार दुख है, वहाँ अपार सुख है। वहाँ यहाँ यह सब दुखी होते हैं। राजाओं को भी दुख है ना, नाम ही है दुख धाम। वह सुख धाम है, संपूर्ण दुख संपूर्ण सुख का यह संगम युग है। सतयुग में संपूर्ण सुख, कलयुग में संपूर्ण दुख है। दुख की जो वैरायटी है सब बुद्धि में वृद्धि को पाती रहती है। आगे चल कितना दुख होता रहेगा, अथाह दुख के पहाड़ गिरेंगे। वह लोग तो तुम्हें बोलने का भी टाइम थोड़ा देते हैं, दो मिनट देवें तो भी समझाओ। सतयुग में अपार सुख थे जो बाप देते हैं, रावण से अपार दुख मिलते हैं। अब बाप कहते हैं काम पर जीत पहनो तो जगत जीत बनेंगे। इस ज्ञान का विनाश नहीं होता, थोड़ा भी सुना तो स्वर्ग में आ जाएंगे। प्रजा तो बहुत बनती है, कहाँ राजा और कहाँ रंग। हर एक की बुद्धि अपनी अपनी है। जो समझ कर औरों को भी समझाते हैं वही अच्छा पद पाते हैं। ये स्कूल भी मोस्ट अनकॉमन है, भगवान आकर पढ़ाते हैं। श्री कृष्ण तो फिर भी दैवी गुण वाला देवता है। बाप कहते हैं मैं दैवी गुणों और आसुरी गुणों से न्यारा हूँ, मैं तुम्हारा बाप आता हूँ पढ़ाने।
रूहानी नॉलेज सुप्रीम रूह ही देता है। गीता ज्ञान कोई देहधारी मनुष्य व देवता में नहीं दिया है। विष्णु देवता ही नमः कहते हैं, तो कृष्ण कौन? देवता कृष्ण ही विष्णु है। यह कोई भी जानते ही नहीं, तुम्हारे में भी भूल जाते हैं। खुद पूरा समझा हुआ ही नहीं है तो औरों को क्या समझाए। सर्विस करके सबूत ले आए तब समझे यह सर्विस की है। इसलिए बाबा कहते हैं लंबे चौड़े समाचार ना लिखो, वो फालतू आने वाला है ऐसा कहकर गया है आदि आदि। यह लिखने की दरकार नहीं है। कम लिखना होता है। देखो आया ठहरता है, समझकर और सर्विस करने लगे तब समाचार लिखो। कोई कोई अपना शो बहुत करते हैं, बाबा को हर बात की रिजल्ट चाहिए। ये तो बहुत, ऐसे तो बहुत आते हैं बाबा के पास, फिर चले भी जाते हैं। उनसे क्या फ़ायदा, उनको बाबा क्या करे, ना उन्हें फ़ायदा ना तुम्हें। तुम्हारे मिशन की वृद्धि तो हुई ही नहीं। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग। रूहानी बाप को नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार है, किसी भी बात में विवश नहीं होना है। स्वयं में ज्ञान को धारण कर दान करना है। औरों को भी सुनाना है, तकदीर जगानी है। सेकंड पॉइंट, किसी से भी बात करते समय स्वयं को आत्मा समझ आत्मा से बात करनी है। जरा भी देह अभिमान ना आए। बाप से जो अपार सुख मिले हैं वह दूसरों को भी बांटने हैं। वरदान, दिल और दिमाग दोनों के बैलेंस से सेवा करने वाले सदा सफलता मूर्त भव। कई बार बच्चे सेवा में सिर्फ दिमाग यूज करते हैं, लेकिन दिल और दिमाग दोनों को मिलाकर सेवा करो तो सेवा में सफलता मूर्त बन जाएंगे। जो सिर्फ दिमाग से करते हैं उन्हें दिमाग से थोड़ा टाइम बाप की याद रहती है कि हाँ बाबा ही कराने वाला है, लेकिन कुछ समय के बाद फिर वो ही मैंपन आ जाएगा। और जो दिल से करते हैं उनके दिल में बाबा की याद सदा रहती है।
फल मिलता ही है दिल की सेवा करने का, और यदि दोनों का बैलेंस है तो सदा सफलता है। स्लोगन, बेहद में रहो तो हद की बातें स्वतः समाप्त हो जाएंगी। बेहद में रहो तो हद की बातें स्वतः समाप्त हो जाएंगी। वरदान है विशेष रूप से अपनी मनसा अर्थात संकल्प शक्ति द्वारा, वाणी की शक्ति द्वारा, अपने संग के रंग द्वारा, संबंध के स्नेह द्वारा, खुशी के अखूट खजाने द्वारा अखंड दान करते रहना, यही है परोपकारी बनना। कोई भी आत्मा संपर्क में आए तो खुशी के खजाने से संपन्न होकर के जाए, ऐसे अखंड दानी बनो। ओम शांति।